नमस्कार साथियों, एक नई लर्निंग के साथ हाजिर हूं जिसमें एक स्टॉक के प्रति चर्चा करेंगे। इससे पहले भी हमने एक बार चर्चा किया था, आज दोबारा रिव्यू पार्ट्स करेंगे आखिर मार्केट में हुआ क्या और क्या लगता है अब इस स्टॉक को लेकर के क्या यहाँ से एक अच्छी ग्रोथ लेवल बनाने के प्रयास में लगी है। ये मैं चार्ट की बात अभी फ़िलहाल नहीं कर रहा हूँ, मैं कंपनी की ग्रोथ लेवल के चार्ट से चार्ट को कंपेयर करने का प्रयास कर रहा हूँ। मैं आपको बताऊं, कोई भी किस कंपनी को लेकर, कोई भी स्टॉक को लेकर के हमारे साइड से कोई भी रिकमेंडेशन या एडवाइजरी की बात बिल्कुल शामिल नहीं है। आज जानने के प्रयास करेंगे आर के स्वामी को लेकर के। तो आर के स्वामी की लिस्ट में जब हम क्लाइंट की लिस्ट देख रहे थे तो हमें बड़ा अच्छा लगा। पता है क्या अच्छा लगा? जिनके पास इंडिया के जितने बड़े इंडस्ट्रीज हैं उनके लिए कंपनी कामकाज करती है। ये कंपनी कहती है, अपने वेबसाइट्स पे इंफॉर्मेशन देती है। आर के स्वामी जो वेब कंपनी है जिनका कामकाज है एडवर्टाइजिंग करना, डिजिटल मार्केटिंग का काम, एडवर्टाइजिंग का काम है। और जगह जगह इनके साथ वो भी लगी है, होल्डिंग्स वगैरह लगी रहती है, जहाँ अलग अलग स्टेशनों पे लगी रहती है, जहाँ पे कहती है कि हम हमारा कामकाज कहती है, जो ये एनजीओ के साथ भी कामकाज करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ कामकाज करती है, अलग अलग मिनिस्ट्री के साथ कामकाज है। क्या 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 कामकाज है? एडवर्टाइजिंग करना उनके लिए। और ये यहाँ पे देखने को बड़ी बड़ी लिस्ट निकल के आई, जहाँ पे सिडवी बैंक और सब आ, सारे सिप्ला, टेरेटेप जैसे कंपनी, डॉक्टर रेड्डीज जैसे कंपनी के लिए क्या करती है, एडवर्टाइजिंग का काम। अब इसके प्रति कुछ और चीज़ों को समझने की बजाय इसके सर्विसेज क्या है दोस्तों, देखा जाए तो इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन का इनका कामकाज है, जहाँ पे आजकल ज़माना डिजिटल मार्केटिंग का है। डिजिटल प्लानिंग्स, बाइंग को, एडवर्टाइजिंग जो कि क्रिएटिव सर्विस की बात करें, कंटेंट एंड स्केल की बात किया जाए, हेल्थ केयर को लेकर के देखा जाए, और ब्रांडिंग डिजाइन को लेकर के, जो ब्रांड एक्टिवेशन को लेकर के, single window for total brand solution के लिए इनके पास एक विंडो है जो कहती है हमारे पास ये सब कुछ है। मैं चर्चा करने के पीछे कुछ कारण है। कारण पता है क्या है? कारण है जब उनकी आईपीओ की लिस्टिंग देखेंगे, आईपीओ इसी साल लिस्टिंग हुई थी, पिछले एक साल पहले की बात है, करीब जून में लिस्टिंग हुई थी, 24 के अंदर, इसी साल की बात है। और लिस्टिंग के बाद की बात किया जाए तो लिस्टिंग में लॉस हुआ था कंपनी को, मतलब लोग वहाँ पे इंटरेस्टेड नहीं थे, लोगों ने बेचना चालू कर दिया सेम टाइम पे प्री ओपन क्लोजिंग में ही। तो क्या हुआ, मार्केट की रिएक्शन क्या हुआ, ये गिर गया। और ये पाँच महीने के बाद, ये कब स्टार्ट होती है, मार्च में हुआ था। और कह सकते हैं कि मार्च के बाद यदि हम चर्चा करें आज तो करीब छः सात महीने के बाद बात करूँ, मैं सात महीने की बात रखता हूँ, सेवन मंथ की बात। अब जाके लगता है कि ये कंसोलिडेट होने के प्रयास में है क्या, क्योंकि जितने इनकी लिस्टिंग की लॉस थी, आज उतना ही लिस्टिंग लॉस है। अर्थात क्या ये अब जाकर के कंसोलिडेट होने के प्रयास में है? जो हम चार्ट को देखें शायद हम कह सकते हैं कि पिछले आ, जब से लिस्टिंग हुई थी, लिस्टिंग के बाद की चर्चा करें तो शायद कह सकते हैं कि अब जा कर के इसी रेंज में या कंसोलिडेट होने के प्रयास में है, और जो गिरावट थी उस गिरावट वाले सिचुएशन से दोबारा उभरने के प्रयास में है। आज इसी कड़ी के तरफ समझेंगे और ये भी समझेंगे जो आखिर यहाँ पे जिन लोगों ने लिया इस एक्सपेक्टेशन के साथ लिया जो भाई मार्केट चलेगी, उनके लिए कौन से गोल्डन रूल अप्लाई किए या नहीं किए, उसके प्रति चर्चा करेंगे। तो एक मार्केट के सिंगल रूल कहता है, सिंगल रूल सबको चाहिए प्रॉफिट। सबको क्या चाहिए? प्रॉफिट। प्रॉफिट वैसे नहीं, प्रॉफिट के लिए एक रूल अप्लाई करना होगा जिसमें रिस्ट्रिक्शन होती है, जिसमें डिसीजंस होते हैं, जिसमें एक डिसिप्लिन मेंटेन करनी होती है। पहले हम फंडामेंटल एस्पेक्ट को समझने की प्रयास करें। देखा जाए तो कंपनी को लेकर के बुक वैल्यू और इंट्रिंसिक वैल्यू, इंट्रिंसिक वैल्यू काफ़ी अच्छा है। आज भी कह सकते हैं कि ये स्टॉक की जो परफॉर्मेंस है वो इंट्रिंसिक वैल्यू से कम है। अर्थात यदि इंडस्ट्रियल की पी के देखा जाए तो वो भी अभी कितना है, दस परसेंट हायर कहती है, और यहाँ से यदि वो दस परसेंट चलती है तो कहाँ पे जाके ख़त्म होगी? इसमें कितना रुपया, पच्चीस रुपये को ऐड कर दीजिए तो दो सौ पचहत्तर के आसपास पहुँचेगा, सिंपल सी बात में। और इसके अकॉर्डिंग यदि देखें इंट्रिंसिक वैल्यू के अकॉर्डिंग तो अभी मार्केट क्या बचा है, काफ़ी बचा हुआ है, क्योंकि इसके पास एसेट्स हैं। जबकि अर्निंग पर शेयर की बात करें तो पाँच रुपये के अकॉर्डिंग कितना अर्निंग करता है, केवल आठ रुपये की अर्निंग करता है, अर्थात सौ परसेंट से ज़्यादा ही करती है, नियरली एक सौ तीस परसेंट के आसपास कितना होता है, एक सौ साठ परसेंट की अर्निंग करता है ये। आर ओ सी और आर ओ बी काफ़ी अच्छा रहा है, प्रमोटर की होल्डिंग भी अच्छी रही है, तो मार्केट फिर गिरता क्यों है? क्या इनको केवल और केवल प्रॉफिट बुकिंग के पर्पज से रखा गया या करंट रेशियो का माप इतना ज़्यादा क्यों है? इन सभी एस्पेक्टों को हम क्या करेंगे, एक ही फॉर्मूला के अंदर कैलकुलेट करके देखेंगे। इसका नाम है रिस्क टू रिटर्न। इसमें risk to return, risk to reward and risk to return की चर्चा करेंगे कि आखिर कंपनी की मैनेजमेंट अपने निवेशकों को क्या देती है और निवेशकों को क्या लुभावना एक्शन के साथ कंपनी कामकाज कर रही है। तो वहाँ पे देखा जाए, मैं कह सकता हूँ कि यहाँ पे दोबारा कंसोलिडेट होती हुई नज़र आ रही है। जबकि इनका यदि हम इसको देखें और इनके ग्रोथ लेवल को, तो ग्रोथ लेवल में जून वाले में काफ़ी ज़्यादा पेनिक हो गया था। पेनिक के पीछे क्या कारण था, क्योंकि मार्च तक अच्छा खासा था। अब यहाँ पे मैं चर्चा इसलिए कर रहा हूँ कि अभी जैसे एक नया क्रिएट होगा सितंबर के लिए, तो सितंबर में देखने वाली बात होगी जिसका रिवेन्यू मॉडल क्या कहती है। यदि सितंबर भी इसको क्या कर रही है, डिक्लाइन कर दे, तो फिर मार्केट की जो रेंज था वो क्या होगा, टूट जाएगा, दोबारा बॉटम टू बॉटम नीचे चला जाएगा, जबकि नेट प्रॉफिट मार्जिन कहती कि ऊंचाइयों पे पहुंची है। किसके कंपैरिजन? यहाँ के अकॉर्डिंग, मार्च के अकॉर्डिंग, सॉरी जून के अकॉर्डिंग। एनुअली डेटा की तरफ देखें तो एनुअली डेटा कंपनी के पास लगातार बिल्डअप हो रही है। इसमें इसलिए क्या देखा गया, लगातार ऊंचाइयों पे टच करती हुई नजर आ रही है। कुछ और कड़ी को देखें तो शायद कह सकते हैं जो 70 करोड़ के टर्नओवर से पहुंचते हुए 118 तक तो गया था, लेकिन जून में आकर पिट गई। प्रॉफिटेबिलिटी काफ़ी अच्छी खासी थी, लेकिन यहाँ पे आकर गिरावट हो गई। इसके पीछे क्या कारण रहा, जबकि ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी करीब 33% के आसपास बनाई थी इस पीरियड में, उसके बाद सीधे के सीधे गिर गया। आखिर किस बात को लेकर गिरा उसके प्रति भी समझने की प्रयास करेंगे तो ईयर ऑन ईयर बेसिस का कंसोलिडेटेड डेटा की तरफ देखें तो कह सकते हैं कंपनी 174 करोड़ से चलते हुए डबल से ज़्यादा हो गया, जबकि प्रॉफिट भी हायर टू हायर को क्या कर रही है, तोड़ के निकल रही है। 3 से 19, 19 से 31, 31 से 40, 40 से 41, मतलब ये इनकी ये रेशियो रेशियो कहती है किसके अकॉर्डिंग, इनकी प्रॉफिटेबिलिटी के बेसिस पे, जबकि सेल्स भी यही आंकड़ा से दिलाती है ईयरली बेसिस पे। तो फिर सेंटीमेंट ऐसा गिरा क्यों, इसके प्रति कुछ चीज़ों को समझिए। अब पहली चीज़ है इसको लेकर के तो भाई इसमें इतना बड़ा डेटर्स क्यों रहा, और डेटर्स इसका एक एक साल तक पड़ा हुआ है, ये ऐसा कौन सा सेंटिमेंटल बनाती है, ये इनको क्या कर रही है, डैमेज कर रही है। मैं कहता हूँ डैमेज कर रही है। इसका पैसा एक एक साल तक होल्ड हो और अब जाके इम्प्रूवमेंट करते हुए कंपनी का क्या हुआ, छः महीने के आसपास मानते हैं, पाँच महीने मान लेते हैं, पाँच से छः महीना अभी भी पैसा होल्ड है, जबकि net profit, operating profit margin, net profit margin को भी देखना पड़ेगा। क्या कर्ज मुक्त हो रही है? कहते हैं हाँ, कर्ज तो मुक्त कर रही है अपने आप को, लेकिन कहाँ से कर रही है, इनकी फिक्स एसेट्स को हटा करके। फिक्स एसेट्स को हटाया, लोन को खत्म कर दिया। चलिए बाकी कहाँ ट्रांसफर होते हैं, तो अदर एसेट्स में ट्रांसफर होते हैं। और ये दिखाती जिनके पास 133 करोड़ का उधार है। अब यहाँ पे सोचने वाली बात है, जो इनका 133 करोड़ का उधार जो वेबसाइट्स पर उन्होंने जिक्र किया, जो हमारे पास क्लाइंट ये है, तो क्या क्लाइंट इनके पास पैसे नहीं देते क्या? एक सवाल है, क्या जो क्लाइंट है इनके पास वो पैसे नहीं देते हैं क्या? या पैसे देते हैं लेकिन देते हैं छः महीने के बाद, एक साल के बाद? फिर जो बड़े मैनेजमेंट बैठी है उनका टर्म कंडीशन क्या कहता है, कितने दिन पैसा आना चाहिए सेक्टर के अंदर? यदि इस सेक्टर के अंदर पैसा नॉर्मली देखा जाए तो छः महीने में आते होंगे तब तो ठीक है, लेकिन यदि छः महीने से पैसा पहले आता तो फिर यहाँ पे डिमेरिट की बात क्यों करती है, जबकि कंपनी कहती है कि हमारे पास इंडियन में इंडिया के अंदर नेटवर्क है, हम अलग अलग स्टेट में हमारा कामकाज है। जहाँ कहती है जब R K स्वामी जो है हंसा ग्रुप का, हैज ऑफ जो ऑफिस है स्पेनिंग ट्वेल्व सिटीज़ में बेंगलुरु, चेन्नई, दिल्ली, हैदराबाद, कोची, कोलकाता, मुंबई, अहमदाबाद, इंदौर, Lucknow, Nagpur in the Patna, completing in the have the network of the twelve field location in the India. और ये लोकेशन की बात उन्होंने कहा इनके पास ढेर सारा लोकेशन ढेर सारा है। और इसके अलावा कंपनी यूएसए में भी काम करती है ग्लोबल नेटवर्क के अंदर, Singapore, USA, Bangladesh and the Middle East में भी काम काज है। और अलग अलग डिवीजन की बात करते हैं, क्रिएटिव सेंटर की बात करते हैं, क्रिएटिव सर्विस की बात करते हैं, अलग इसको लेकर के प्रोडक्टिविटी को लेकर देखा गया। तो इनमें क्या निकल के कंक्लूजन क्या निकलता है, जहाँ बड़े बड़े लोग यहाँ ब्रांड इन्वेस्टर बैठे हैं, तो फिर आखिर इसमें हुआ क्या? देखिए इसमें सबसे बड़े डिमेरिट की बात क्या थी, उस चीज़ को लेकर इम्पैक्ट करता है। और सवाल आता है कि यदि सितंबर का रिजल्ट इनके लिए अच्छी आती है तो ही मार्केट जो रिएक्शन था यहाँ पे, वो रिएक्शन क्या हो सकती है, रिकवर हो सकती है, अदरवाइज ये नियर अबाउट इसके आसपास आ गई। और या ऐसा भी हो सकता है कि अभी रिजल्ट के पहले मार्केट को एक्सपेक्टेशन पता चल गया तो मार्केट अभी से चलना चालू हो जाएगा और ये देखते देखते बढ़ जाएगी, कहाँ पे अपनी लिस्टिंग प्राइस से ऊपर चली जाएगी। अब सवाल आता है कि इसके अंदर जो ईयरली प्रॉफिट ग्रोथ की बात किया जाए तो कंपनी कहती है कि हमारा प्रॉफिट ग्रोथ तो लगातार रहा, सेल्स भी लगा, प्रॉफिट भी रहा, स्टॉक प्राइस सीजर बिल्कुल नहीं कहते क्योंकि एक साल से कम की लिस्टिंग है, लेकिन ओवरऑल कंपनी परफॉर्मेंस कर रही है। कुछ पीयर्स को देखें तो आर के स्वामी के साथ में कहती है कि G M R airports, Ratan India, मुझे लगता है इन सबसे कंपेयर करना बिल्कुल ही बेकार है, कंपेयर नहीं किया जा सकता। और जो हमने कैसा जैसे कहा कि पिछले जिस तरह से इनका रिएक्शन देखने को मिला था, अब दोबारा यहाँ से रिएक्शन चलने के लिए कामयाबी हासिल हो सकती है इनकी पहली रेजिस्टेंस के आसपास। और मार्केट में यदि रिजल्ट के भाव पहले मिल जाती है लोगों के पास या बड़े निवेशक के पास, तो फिर यहाँ से मार्केट में कुछ बड़ी रैली आ सकती है। और कंपनी अपने निवेशकों को लिए सोचती भी है। इसी साल की लिस्टिंग के बाद कंपनी दो रुपये के डिविडेंट भी देती है, फाइनल डिविडेंट अपने निवेशकों को। जबकि कंपनी के पास क्या पिला, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पिटा हुआ, नेट प्रॉफिट मार्जिन पिटा हुआ, इसके कारण भी कंपनी ने कुछ ना कुछ दिया, आगे एक्सपेक्टेशन करती है मार्केट को, तो यहाँ पे कुछ और करेगी। लेकिन फ़िलहाल आज के टाइम इसमें गिरावट है और गिरावट के बावजूद भी लगातार इनका कहता है कि dates almost dates free company की बात कर रही है कंपनी, डेट्स फ्री। इसके अलावा इम्प्रूवमेंट की बात कहा है कि हमने अपनी क्या किया है, डेटर्स को लेकर के इम्प्रूवमेंट की बात किया है। चार्ट में हमने पहले कहा कि इसमें ऐसा सेंटिमेंट बनती नज़र आती है जहां से मार्केट ऐसा रिएक्शन कर सकती है। यदि मार्केट की सितंबर वाली रिजल्ट को लेकर के भाप मिल गया मार्केट को, तो जो भी गिरावट थी वो गिरावट क्या करेगी, कंटिन्यू नहीं करके में खरीदारी का मौका हो सकता है।
दोस्तों हमारे साइड से किसी भी कंपनी को लेकर के, और यहाँ पे देखा जाए इनके साइन पोस्ट मागज मगध कम और ये कुछ कंपनी शामिल है जहाँ पे इनके पीयर्स में कंपेयर किया सकता है। और यहाँ पे हमने देखा कि पिछले कुछ दिनों में जो ट्रेंडिंग था वो ट्रेंडिंग नियर अबाउट क्या हुआ, सेटअप करती हुई नज़र आ रही है, जो इनके लिए कुछ गुड न्यूज़ की बात करती है इसको लेकर के। और ये कुछ एक्सपेक्टेशन जहाँ कंपनी के बारे में कहती है कि Indian on integration marketing brand के काम का ब्रांडिंग मीडिया को लेकर के एनालिसिस को लेकर के कंपनी का कामकाज रहा है। मिलते हैं कुछ नई कंपनी के साथ, न्यू स्टडी के साथ, तब तक के लिए thank you and enjoy it दोस्तों।